C, I, E, T, N, C, E, R, T द्वरा प्रस्तुत है प्रक्चा बारह के लिए हिंदी की द्वनी पाठे पुस्तक आरो भाग दो पाठ चौदह लेखक भणीश्वरनात रेणू प्रिष्ठ संख्या 106 से 117 तक पाठ पहलवान की धोलक प्रिष्ठ संख्या 106 लेखक परिचय लेखक भणीश्वरनात रेणू जन्म 4 मार्च सन 1921 और आही हिंगना जिला पूर्णिया अब अरर्या बिहार में प्रमुकरच नाए परती परी कथा दीर्घतपा जुलूस कितने चोरा है जो उपन्यास है ठुम्री अगिन खोर आदिम रातरी की महक एक श्रावणी दो पहरी की धूप जो कहानी संग्रह है रिणजल धनजल वन तुलसी की गंध शुत अशुत पूर्व जो संस्मरण है नेपाली क्रांती कथा जो रिपोर्ट आज है तथा रिणू रचनावली पाँच खंडों में समग्र निधन 11 अप्रेल सन 1977 पटना में कुछ ऐसे चरित्र होते हैं जो प्राण प्रतिष्ठा पाते ही अपने सिर्जनहार के बंधे बंधाय नियम खानून नीती अत्वा फॉमिले को तोड़ कर बाहर निकला आते हैं और अपने जीवन को अपने मन के मताबिक गढ़ने लगते हैं हिंदी साहित्य में आंचलिक उपन्यासकार के रूप में प्रतिष्ठित कथाकार पणीश्वर नाथ रिणू का जीवन उतार चड़हावों एवं संघर्षों से भरा हुआ था साहित्य के अलावा विभिन राजनैतिक एवं सामाजिक आंदो लनों में भी उन्होंने सक्रिय भागिदारी की उनकी यह भागिदारी एक और देश के निर्मान में सक्रिय रही तो दूसरी ओर रजनात्मक साहित्य को नया तेवर देने में सहायक रही सन 1954 में उनका बहुत चर्चित आंचलिक उपन्यास मेला आचल प्रकाशित हुआ जिसने हिंदी उपन्यास को एक नई दिशा दी हिंदी जगत में आंचलिक उपन्यासों पर विमर्ष मेला आचल से ही प्रारंभ हुआ आंचलिक ताकी इस अवधारणा ने उपन्यासों तथा कथा साहित्य में गाउं की भाषा संस्कृती और वहां के लोक जीवन को केंद्र मेला खड़ा किया लोक गीत लोकोक्ती लोक संस्कृती लोक भाषा एवं लोक नायक की इस अवधारणा ने भारी भरकम चीज एवं नायक की जगह अंचल को ही नायक बना डाला उनकी रचनाओं में अंचल कच्चे और अनगण रूप में ही आता है इसलिए उनका यह अंचल एक तरफ शस्य शामल है तो दूसरी तरफ धूल भरा और मेला भी स्वात्यन त्रियोत्तर भारत में जब सारा विकास शहर केंद्रित होता जा रहा था ऐसे में रेडु ने अपनी रचनाओं से अंचल की समस्याओं की ओर भी लोगों का ध्यान खींचा उनकी रचनाएं इस अवधारणा को भी पुष्ट करती है कि भाशा की सार्थक्ता बोली के सहचरे में ही है परिष्ट संक्या 107 पाठ परिचे फणीश्वर नाथ रेडु की प्रतिनिधी कहानियों में पहलवान की ढोलक भी शामिल है यह कहानी कथाकार रेडु की समस्त विशेष्टाओं को एक साथ अभिव्यक्त करती है रेडु की लेखनी में अपने गाउं अंचल एवं संस्कृती को सजीव करने की अद्भुत क्षमता है ऐसा लगता है मानो हरेक पात्र वास्तविक जीवन ही जी रहा हो पात्रों एवं परिवेश का इतना सच्चा चित्रन अत्यंत दुरलब है रेडु वैसे गिने चुने करने गद्दे में भी संगीत पैदा कर दिया है अन्यथा धोलक की उठती गिर्ती आवाज और पहलवान के क्रिया कलापों का ऐसा सामंजस्य दुरलब है इन विशेश्टाओं के साथ रेडु की यह कहानी व्यवस्था के बदलने के साथ लोक कला और इसके कलाकार के अप्रासंगिक हो जाने की कहानी है राजा सहाब की जगह नए राजकुमार का आकर जम जाना सिर्फ व्यक्तिगत सत्ता परिवर्तन नहीं बलकि जमीनी पुरानी व्यवस्था के पूरी तरह उलट जाने और उस पर सभ्यता के नाम पर एकदम नई व्यवस्था के आरोपित हो जाने का प्रतीख है यह भारत पर इंडिया के च्छा जाने की समस्या है जो लुटन पहलवान को लोककलाकार के आसन से उठा कर पेट भरने के लिए हाय तौबा करने वाली निरिहता की भूमी पर पटक देती है ऐसी स्थिती में गाउं की घरीबी पहलवानी जैसे शौक को क्या पालती फिर भी पहलवान जीवट ढोल के बोल में अपने आपको ना सिर्फ जिलाय रखता है बलकि भूख वो महामारी से दम तोड रहे गाउं को मौत से लड़ने की ताकत भी देते रहता है कहानी के अंत में भूख महामारी की शकल में आये मौत के शड़े अंत्र जब अजेय लुटन की भरी पूरी पहलवानी को भटे ढोल की पोल में बदल देते हैं तो इस करुणा या त्रासदी में लुटन हमारे सामने कई सवाल छोड़ जाता है वहपोल पुरानी व्यवस्था की है या नई व्यवस्था की क्या कला की प्रासंगिक्ता व्यवस्था की मुखा पेक्षी है अत्वा उसका कोई स्वतंत्र मूल्य भी है मनुष्यता की साधना और जीवन सौंदरे के लिए लोग कलाओं को प्रासंगेक बनाए रखने हे तो हमारी क्या भूमी का हो सकती है निश्चे ही यह पाठ हमारे मन में कई ऐसे प्रश्न छोड़ जाता है प्रिष्टे संख्या 108 प्रस्थुत है पाठ पहलवान की धोलक जाड़े का दिन अमा वस्या की रात ठंडी और काली मलेरिया और हैजे से पेडित काउं बयार्त शिशु की तरह थर-थर काप रहा था पुरानी और उजड़ी बांस भूस की जोपडियों में अंधकार और सन्नाटे का सम्मिलित सामराज्य अंधेरा और निस्तब्धता अंधेरी रात चुपचाप आंसु बहा रही थी निस्तब्धता करुण सिस्कियों और आहों को बलपूर्वक अपने हिर्दय में ही दबाने की चेश्टा कर रही थी आकाश में तारे चमक रहे थे पृत्वी पर कहीं प्रकाश का नाम नहीं आकाश से तूट कर यदि कोई भावुकतारा पृत्वी पर जाना भी चाहता तो उसकी जोती और शक्ती रास्ते में ही शेश हो जाती थी अन्यतारे उसकी भावुकता अत्वा आसफलता पर खिल खिला कर हस पढ़ते थे सियारों का क्रंदन और पेचक की डरावनी आवाज कभी-कभी निस्तब्धता को अवश्य भंग कर देती थी गाउं की जोपडियों से करहने और क्या करने की आवाज हरे राम, हे भगवान, कि तेर अवश्य सुनाई पढ़ती थी बच्चे भी कभी-कभी निर्भल कंठों से मा-मा पुकार कर रो पढ़ते थे पर इस रात्री की निस्तब्धता में विशेश बाधा नहीं पढ़ती थी कुत्तों में परिस्थिती को ताड़ने की एक विशेश बुद्धी होती है वे दिन भर राख के घूरों पर गठरी की तरह सिकुड कर मन मार कर पढ़े रहते थे संध्या या गंभीर रात्री को सब मिल कर रोते थे रात्री अपनी भीशनताओं के साथ चलती रहती और उसकी सारी भीशनता को ताल ठोक कर ललकारती रहती थी सिर्फ पहलवान की ढोलक संध्या से लेकर प्रातहकाल तक एक ही गती से बजती रहती चटधा गिरधा चटधा गिरधा यानि आजा भिरजा आजा भिरजा बीच बीच में चटाक चटधा यानि उठा कर पटक दे उठा कर पटक दे यही आवाज मृत गाउं में संजीवनी शक्ती भरती रहती थी लुटन सिंग पहलवान प्रिष्ट संख्या 109 प्रिष्ट 109 में केवल एक चित्र दिया गया है यह रात्री काल में गाउं का द्रिश्य है जिसमें लुटन सिंग पहलवान धोलग बजा रहा है और धोलग से निकलने वाले ध्वनी को शब्दों में लिखा गया है जो इस प्रकार है चटधा गिरधा चटधा गिरधा यानि आजा भिरजा आजा भिरजा प्रिश्ट संख्या 110 यों तो वो कहा करता था लुटन सिंग पहलवान को होल इंडिया भर के लोग चानते हैं किन्तु उसके होल इंडिया की सीमा शायद एक जिले की सीमा के बराबर ही हो जिले भर के लोग उसके नाम से अवश्य परिचित थे लुटन के माता पिता उसे नौ वर्ष की उम्र में ही अनाथ बना कर चल बसे थे सौभाग्यवश शादी हो चुकी थी वरना वह भी मा बाप का अनुसरण करता विद्वा सास ने पाल पोस कर बढ़ा किया बचपन में वह गाय चराता धारोशन दूध पीता और कसरत किया करता था गाओं के लोग उसकी सास को तरहा तरहा की तकलीफ दिया करते थे लुटन के सिर पर कसरत की धुन लोगों से बदला लेने के लिए ही सवार हुई थी नियमित कसरत ने किशोरा वस्था में ही उसके सीने और बाहों को सुडॉल तथा मांसल बना दिया था जवानी में खदम रखते ही वहां गाउं में सबसे अच्छा पहलवान समझा जाने लगा लोग उससे डरने लगे और वह दोनों हाथों को दोनों और पैंतालीस डिगरी की दूरी पर फैला कर पहलवानों की भांती चलने लगा वह कुष्टी भी लड़ता था एक बार वह दंगल देखने शाम नगर मिला गया पहलवानों की कुष्टी और दाउं पेंच देखकर उससे नहीं रहा गया जवानी की मस्ती और ढोल के ललकारती हुई आवाज ने उसकी नसों में बिजली उत्पन्न कर दी उसने बिना कुछ सोचे समझे दंगल में शेर के बच्चे को चुनौती दे दी शेर के बच्चे का असली नाम था चांद सिंग वह अपने गुरू पहलवान बादल सिंग के साथ पंजाब से पहले पहल शाम नगर मेले में आया था सुन्दर जवान अंग प्रत्यंग से सुन्दर ता टपक पड़ती थी तीन दिनों में ही पंजाबी और पठान पहलवानों के गिरोह के अपनी जोड़ी और उम्र के सभी पठों को पचाड़ कर उसने शेर के बच्चे की टाइटिल प्राप्त कर ली थी इसी लिए वह दंगल के मैदान में लंगोट लगा कर एक अजीब किलकारी भर कर छोटी दुलकी लगाया करता था देशी नौजवान पहलवान उससे लड़ने की कलपना से भी घबराते थे अपनी टाइटिल को सत्य प्रमाणित करने के लिए ही चांद सिंग बीच बीच में दहारता फिरता था शाम नगर के दंगल और शिकार प्रिय वृद्ध राजा सहाब उसे दरबार में रखने की बाते कर ही रहे थे कि लुटन ने शेर के बच्चे को चुनौती दे दी सम्मान प्राप्त चांद सिंग पहले तो किंचित उसकी स्परधा पर मुस्कुराया फिर बास की तरह उस पर तूट पड़ा शांत दर्शकों की भीड में खलबली मच गई पागल है पागल मरा ए मरा मरा पर वाहरे बहादूर लुटन बड़ी सफाई से आक्रमण को संभाल कर निकल कर उठकर खड़ा हुआ और पैतरा दिखाने लगा राजा सहाब ने कुष्टी बंद करवा कर लुटन को अपने पास बुलवाया और समझाया अंत में उसकी हिम्मत की प्रशंसा करते हुए दस रुपे का नोट देकर कहने लगे जाओ मेला देखकर घर जाओ पिष्टी संख्या 111 नहीं सरकार लडेंगे हुकम हो सरकार तुम पागल हो जाओ मैनेजर सहाप से लेकर सिपाहियों तक ने धमकाया देह में गोश्ट नहीं लड़ने चला है शेर के बच्चे से सरकार इतना समझा रहे हैं दुहाई सरकार पत्थर पर माथा पटक कर मर जाओंगा मिले हुकम वह हाथ जोड़ कर गिर गिराता रहा था भीड अधीर हो रही थी बाजे बंध हो गए थे पंजाबी पहलवानों की जमायत क्रोध से पागल होकर लुटन पर गालियों की बौचार कर रही थी दर्शकों की मंडली उत्तेजित हो रही थी कोई-कोई लुटन के पक्ष से चिलना उठता था उसे लड़ने दिया जाए अकेला चान सिंग मैदान में खड़ा व्यर्थ मुस्कुराने की चेश्टा कर रहा था पहली पकड में ही अपने प्रती द्वंध्वी की शक्ती का अंदाजा उसे मिल गया था विवश होकर राजा सहाब ने आग्या दे दी लड़ने दो बाजे बजने लगे दर्शकों में फिर उत्तेज ना फैली कोला हल बढ़ गया मेले के दुकानदार दुकान बंद करके दोड़े चान सिंग की जोड़ी चान की कुष्टी हो रही है चटधा किरधा चटधा किरधा भरी आवाज में एक ढोल जो अब तक चुप था बोलने लगा धाक धिना धाक धिना धाक धिना अर्थाथ वह पठ्थे वह पठ्थे लुटन को चान्द ने कसकर दबा लिया था अरे गया गया दर्शकों ने तालिया मजाई हलवा हो जाएगा हलवा हसी खेल नहीं शेर का बच्चा है बच्चू चट गिर्धा चट गिर्धा चट गिर्धा मत डर्ना मत डर्ना मत डर्ना लुटन की गर्दन पर केहुनी डाल कर चान्द चित्त करने की कोशिश कर रहा था वहीं दफना दे बहादुर बादल सिंग अपने शिश्य को उत्साहित कर रहा था लुटन की आखें बाहर निकल रही थी उसकी चाती फटने फटने को हो रही थी राजमत बहुमत चांद की पक्ष में था सभी चांद को शाबाशी दे रहे थे लुटन के पक्ष में सिर्फ धोल की आवास थी जिसकी ताल पर वह अपनी शक्ती और दाओं पेच की परिक्षा ले रहा था अपनी हिम्मत को बढ़ा रहा था अचानक धोल की एक पतली आवास सुनाई पड़ी धाक धिना तिरकट तिना धाक धिना तिरकट तिना लुटन को स्पष्ट सुनाई पड़ा धोल कह रहा था दाओं काटो, बाहर हो जा दाओं काटो, बाहर हो जा लोगों के आश्चरे की सीमा नहीं रही लुटन दाओं काट कर बाहर निकला और तुरंत लपक कर उसने चांद की गरदन पकड़ ली वाहरे मिट्टी के शेर, अच्छा बाहर निकलाया इसी लिए तो जन्मत बदल रहा था मोटी और भोंडी आवाज वाला ढोल बज उठा चटाक चटधा, चटाक चटधा उठा पटक दे, उठा पटक दे लुटन ने चालाकी सिद्दाओं और जोर लगा कर चांद को जमीन पर दे मारा धिना धिना थिक धिना अर्थात चित करो, चित करो लुटन ने अंतिम जोर लगाया चांद सिंग चारो खाने चित हो रहा धागिडगिड, धागिडगिड, धागिडगिड वह बहादूर, वह बहादूर, वह बहादूर जनता यह स्थिर नहीं कर सकी कि किस की जैध्वनी की जाए फलतह अपनी अपनी च्छानुसार किसी ने मादुरगा की महावीर जी की कुछ ने राजा शामानंद की जैध्वनी की अंत में सम्मिलित जै से आकाश गूंज उठा विजई लुटन कूदता फांदता ताल ठोकता सबसे पहले बाजे वालों की ओर दोड़ा और धोलों को श्रधा पूर्वक प्रणाम किया फिर दोड़ कर उसने राजा सहाब को गोद में उठा लिया राजा सहाब के खीमती कपड़े मिट्टी में सन गए मैनेजर सहाब ने आपत्ती की हे हे अरे रे किन्तु राजा सहाब ने स्वयम उसे चाती से लगा कर गदगद हो कर कहा जीते रहो बहादुर तुमने मिट्टी की लाज रख ली पंजाबी पहलवानों की जमायत चान सिंग की आँखें पोच रही थी लुट्टन को राजा सहाब ने पुरस्कृत ही नहीं किया अपने दर्बार में सदा के लिए रख लिया तब से लुट्टन राज पहलवान हो गया और राजा सहाब उसे लुट्टन सिंग कहकर पुकारने लगे राज बंडितों ने मुह बिच काया मैनेजर सहाब क्षत्रिय थे क्लीन शेवड चहरे को संकुचित करते हुए अपनी शक्ति लगा कर नाक के बाल उखाड रहे थे चुटकी से अत्याचारी बाल को रगड़ते हुए बोले हाँ सरकार ये अन्याय है राजा सहाब ने मुस्कुराते हुए सिर्फ इतना ही कहा उसने ख्षत्रिय का काम किया है उसी दिन से लुट्टन सिंग पहलवान की कीर्टी दूर दूर तक फैल गई पौश्टिक भोजन और व्यायाम तथा राजा सहाब की स्नेह द्रिष्टी ने उसकी प्रसिधी में चार चान लगा दिये कुछ वर्षों में ही उसने एक-एक कर सभी नामी पहलवानों को मिट्टी सुंगा कर आसमान दिखा दिया कालाखा के सम्मंध में यह बात मशहूर थी कि वहज्यों ही लंगोट लगा कर आली कहकर अपने प्रतिद्वन्द्वी पर तूटता है प्रतिद्वन्द्वी पहलवान को लगवा मार जाता है लुटन ने उसको भी पटक कर लोगों का ब्रहम दूर कर दिया उसके बात से वह राजदर्बार का दर्शनिय जीव ही रहा चिडिया खाने में पिंजडे और जंजीरों को जखजोर कर बाग दहारता हाउं, हाउं सुनने वाले कहते राजा का बाग बोला ठाकुर बाडे के सामने पहलवान गरचता महावीर लोग समझ लेते पहलवान बोला मेलों में वह घुटने तक लंबा चोगा पहने अस्त व्यस्त पगड़ी बांध कर मतवाले हाथी की तरह जूमता चलता तुकानदारों को चुहल करने की सूजती हलवाई अपनी दुकान पर बुलाता पहलवान काका ताजा रजगुल्ला बना है जरा नाश्ता कर लो पहलवान बच्चों की सी स्वाभाविक हसी हसकर कहता अरे तनी मनी का है ले आओ डेड़ सेर और बैठ जाता दो सेर रजगुल्ला को उदरस्थ करके मुह में आठ दस पान की गिलोरिया ठूस ठुड़ी को पान के रसे लाल करते हुए अपनी चाल से मेले में घूमता मेले से दरबार लोटने के समय उसकी अजीब हुलिया रहती आखों पर रंगीन अबरक का चश्मा हाथ में खिलोने को नचाता और मुह से पीतल की सीटी बजाता हस्ता हुआ वह वापस जाता बल और शरीर की वृद्धी के साथ बुद्धी का परिमान घटकर बच्चों की बुद्धी के बराबर ही रह गया था उसमें दंगल में धोल की आवाज सुनते ही वह अपने भारी भरकम शरीर का प्रदर्शन करना शुरू कर देता था उसकी जोड़ी तो मिलती ही नहीं थी यदि कोई उससे लड़ना भी चाहता तो राजा सहाब लुटन को आग्या ही नहीं देते इसलिए वह निराश होकर लंगोट लगा कर देह में मिट्टी मल और उच्छाल कर अपने को सांड या भैसा साबित करता रहता था बुढ़े राजा सहाब देख देख कर मुस्कुराते रहते योही पंद्रह वर्ष बीद गए पहलवान अजे रहा वह दंगल में अपने दोनों पुत्रों को लेकर उतरता था पहलवान की सास पहले ही मर चुकी थी पहलवान की स्त्री भी दो पहलवानों को पैदा करके स्वर्गसिधार गई थी दोनों लड़के पिता की तरहा ही गठीले और तगडे थे दंगल में दोनों को देख कर लोगों के मुह से अनायास ही निकल पड़ता वाह बाप से भी बढ़कर निकलेंगे आद दोनों बेटे दोनों ही लड़के राज दरबार के भावी पहलवान घोशित हो चुके थे अतह दोनों का भरण पोशन दरबार से ही हो रहा था प्रति दिन प्रातह काल पहलवान स्वयम धोलक बजा बजा कर दोनों से कसरत करवाता दोपहर में लेटे लेटे दोनों को सांसारिक ज्यान की भी शिक्षा देता समझे, धोलक की आवाज पर पूरा ध्यान देना हाँ, मेरा गुरू कोई पहलवान नहीं ये धोल है, समझे धोल की आवाज के प्रताप से ही मैं पहलवान हुआ दंगल में उतर कर सबसे पहले धोलो को प्रणाम करना, समझे ऐसी ही बहुत सी बातें वह कहा करता फिर मालिक को कैसे खुश रखा जाता है कब कैसा व्यवहार करना चाहिए आदि की शिक्षा वह नित्य दिया करता था प्रिष्ट संख्या 114 किन्तु उसके शिक्षा दीक्षा सब किये कराय पर एक दिन पानी फिर गया व्रिद्ध राजा स्वर्ग सिधार गए नए राजकुमार ने विलायत से आते ही राज्य को अपने हाथ में ले लिया राजा सहाब के समय शिथिलता आ गई थी राजकुमार के आते ही दूर हो गई बहुत से परिवर्तन हुए उन्हीं परिवर्तनों की चपेटा घात ने पड़ा पहलवान भी दंगल का स्थान घोडी की रेस ने ले लिया पहलवान तथा दोनों भावी पहलवानों का दैनिक भोजन व्याय सुनते ही राजकुमार ने कहा टेरिबल नए मैनेजर सहाब ने कहा हॉरिबल पहलवान को साफ जवाब मिल गया राज दरबार में उसकी आवश्यक्ता नही उसको गड़गिडाने का भी मौका नहीं दिया गया उसी दिन वह ढोलक कंधे से लटका कर अपने दोनों पुत्रों के साथ अपने गाउ में लोटाया और वही रहने लगा गाउ के एक चोर पर गाउ वालों ने एक झोपड़ी बांध दी वही रह कर वह गाउ के नौजवानों और चरवाहों को कुष्टी सिखाने लगा खाने पीने का खर्च गाउं वालों की ओर से बंधा हुआ था सुभा शाम वह स्वयम धोलक बजा कर अपने शिश्यों और पुत्रों को दाउं पेंच वगेरा सिखाया करता था गाउं के किसान और खेती हर मजदूर के बच्चे भला क्या खा कर कुष्टी सीखते धीरे धीरे पहलवान का स्कूल खाली पढ़ने लगा अंत में अपने दोनों पुत्रों को ही वह धोलक बजा बजा कर लड़ाता रहा सिखाता रहा दोनों लड़के दिन भर मजदूरी करके जो कुछ भी लाते उसी में गुजर होती रही अकसमात गाउं पर यह वजरपात हुआ पहले अनावरिष्टी फिर अन्ने की कमी तम मलेरिया और हैजे ने मिलकर गाउं को भूनना शुरू कर दिया गाउं प्रायह सूना हुचला था घर के घर खाली पढ़ गये थे रोज दो तिन लाशे उठने लगी लोगों में खल बली मची हुई थी दिन में तो कलरव, हाहाकार तथा हिरदय विदारक रुदन के बावजूद भी लोगों के चहरे पर कुछ प्रभा तृष्टी गोचर होती थी शायद सूर्य के प्रकाश में सूर्योदय होते ही लोग कांखते, कूंखते, कराहते अपने अपने घरों से बाहर निकल कर अपने पडोसियों और आत्मियों को ढाड़स देते थे अरे क्या करोगी रोकर दुलहिन जो गया सो तो चला गया वह तुम्हारा नहीं था वह जो है उसको तो देखो भाईया, घर में मुर्दा रखके कब तक रोगे कफन, कफन की क्या जरूरत है दे आओ नदी में इत्यादी किन्तु सूर्यास्त होते ही जब लोग अपनी अपनी जोपडियों में घुश जाते तो चूं भी नहीं करते उनकी बोलने की शक्ती भी जाती रहती थी पास में दम तोड़ते हुए पुत्र को अंतिम बार बेटा कहकर पुकारने की भी हिम्मत माताओं की नहीं होती थी रात्री की विभीशिका को सिर्फ पहलवान की धोलक ही ललकार कर चुनोती देती रहती थी पहलवान संध्या से सुभा तक चाहे जिस खयाल से धोलक बजाता हो किन्तु गाउं के अर्ध मृत औशधी उपचार पत्य विहीन प्राणियों में वह संजीविनी शक्ती ही भरती थी बूढ़े बच्चे जवानों की शक्ती हीन आखों के आगे दंगल का द्रिश्य नाचने लगता था स्पंदन शक्ती शून्य स्नायों में भी बिजली दोड़ जाती थी अवश्य ही धोलक की आवाज में ना तो बुखार हटाने का कोई गुण था और ना महामारी की सर्वनाश शक्ती को रोकने की शक्ती ही पर इसमें संदेह नहीं की मरते हुए प्राणियों को आख मूद ते समय कोई तकलीफ नहीं होती थी मृत्यू से वे डरते नहीं थे जिस दिन पहलवान के दोनों बेटे क्रूर काल की चपेटा घात में पड़े सहय वेदना से छटपटाते हुए दोनों ने कहा था बाबा उठा पटक दो वाला ताल बजाओ चटाक चटधा सारी रात ढोलक पीटता रहा पहलवान बीच बीच में पहलवानों की भाशा में उच्साहिद भी करता था मारो बहादुर प्रातह काल उसने देखा उसके दोनों बच्चे समीन पर निस्पंद पड़े हैं दोनों पेट के बल पड़े हुए थे एक ने दाथ से थोड़ी मिट्टी खोद ली थी एक लंबी सास लेकर पहलवान ने मुस्कुराने के चेश्टा की थी दोनों बहादुर गिर पड़े उस दिन पहलवान ने राजा श्यामा नंद की दी हुई रेश्मी जांगिया पहन ली सारे शरीर में मिट्टी मल कर थोड़ी कसरत की फिर दोनों पुत्रों को कंधे पर लाद कर नदी में बहा आया लोगों ने सुना तो दंग रह गए कितनों की हिम्मट तूट गई किन्तु रात में फिर पहलवान की ढोलकी आवाज रति दिन की भाती सुनाई पड़ी लोगों की हिम्मत दुगनी बढ़ गई संतप्त पिता माताओं ने कहा दोनों पहलवान बेटे मर गए पर पहलवान की हिम्मत तो देखो देड़ हाथ का कलेजा है चार पाँच दिनों के बाद एक रात को धोलक की आवाज नहीं सुनाई पड़ी धोलक नहीं बोली पहलवान के कुछ दिलेर किन्तु रुग्ण शिश्यों ने प्रातहकाल जाकर देखा पहलवान की लाश चित पड़ी है गुरु जी कहा करते थे कि जब मैं मर जाओं तो चिता पर मुझे चित नहीं पेट के बल सुलाना मैं जिन्दगी में कभी चित नहीं हुआ और चिता सुलगाने के समय धोलक बजा देना वह आगे बोल नहीं सका पृष्टिव संख्या 116 अभ्यास पाठ के साथ प्रश्न एक कुष्टी के समय धोल की आवाज और लुटन के दाउं पेच में क्या ताल मिल था पाठ में आए ध्वन्यात्मक शब्द और धोल की आवाज आपके मन में कैसी ध्वनी पैदा करते हैं उन्हें शब्द दीजिए प्रश्न दो कहानी के किस-किस मोड पर लुटन के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन आए प्रश्न तीन लुटन पहलवान ने ऐसा क्यों कहा होगा कि मेरा गुरु कोई पहलवान नहीं यही ढोल है प्रश्न चार गाउं में महामारी फैलने और अपने बेटों के देहांत के बावजूद लुटन पहलवान धोल क्यों बजाता रहा प्रश्न पाँच धोलक की आवास का पूरे गाउं पर क्या असर होता था प्रश्न च्है महामारी फैलने के बाद गाउं में सूर्योदै और सूर्यास्त के द्रिश्य में क्या अंतर होता था प्रश्न साथ कुष्टी या दंगल पहले लोगों और राजाओं का प्रियशौक हुआ करता था पहलवानों को राजा एवं लोगों के द्वारा विशेश सम्मान दिया जाता था क ऐसी स्थिती अब क्यों नहीं है ख इसकी जगह अब किन खेलों ने ले ली है ग कुष्टी को फिर से प्रियखेल बनाने के लिए क्या-क्या कारे किये जा सकते हैं प्रश्न आठ आशे स्पष्ट करें आकाश से तूट कर यदि कोई भावकतारा प्रित्वी पर जाना भी चाहता तो उसकी जोती और शक्ती रास्ते में ही शेश हो जाती थी अन्यतारे उसकी भावकता अथ्वा आ सफलता पर खिल-खिला कर हस पड़ते थे प्रश्न नौ पाठ में अनेक स्थलों पर प्रकृती का मानवी करण किया गया है पाठ में से ऐसे अंश चुनिए और उनका आशे स्पष्ट कीजिए पाठ के आसपास पाठ में मलेरिया और हैजे से पीडित गाउं की दैनीय स्थिती को चित्रित किया गया है आप ऐसी किसी अन्यापद स्थिती की कलपना करें और लिखें कि आप ऐसी स्थिती का सामना कैसे करेंगे या करेंगी दूसरा धोलक की थाप मृत गाउं में संजीविनी शक्ती भरती रहती थी कला से जीवन के संबंध को ध्यान में रखते हुए चर्चा कीजिए तीसरा चर्चा करें कलाओं का अस्तित्व व्यवस्था का मोहताज नहीं है प्रिष्ठ संख्या 107 भाशा की बात पहला, हर विशय, क्षेत्र, परिवेश, आदी के कुछ विशिष्ट शब्द होते हैं पाठ में कुष्टी से जुड़ी शब्दावली का बहुतायत प्रियोग हुआ है उन शब्दों की सूची बनाईए साथ ही, दिये गए क्षेत्रों में इस्तेमाल होने वाले कोई पाँच-पाँच शब्द बताईए चिकित्सा, क्रिकेट, न्यायाले या अपनी पसंद का कोई क्षेत्र दूसरा, पाठ में अनेक अंश ऐसे हैं जो भाषा के विशिष्ट प्रियोगों की बानगी प्रस्तुत करते हैं भाषा का विशिष्ट प्रियोग न केवल भाषाई सरजनात्मक्ता को बढ़हवा देता है बलकि कथे को भी प्रभावी बनाता है यदि उन शब्दों वाक्यानशों के स्थान पर किसी अन्ने का प्रियोग किया जाए तो संभवतह वह अर्थगत चमतकार और भाषिक सौंदरे उद्गाटित ना हो सके कुछ प्रियोग इस प्रकार है फिर बाज की तरह उस पर तूट पड़ा राजा सहाब की इसनेह द्रिष्टी ने उसकी प्रसिधी में चार चांद लगा दिये पहलवान की स्त्री भी दो पहलवानों को पैदा करके स्वर्ग सिधार गई थी इन विशिष्ट भाषा प्रियोगों का प्रियोग करते हुए एक अनुच्छेद लिखिये तीसरा जैसे क्रिकेट की कमेंटरी की जाती है वैसे ही इसमें कुष्टी की कमेंटरी की गई है आपको दोनों में क्या समानिता और अंतर दिखाई पड़ता है इसी के साथ आरो भागदो का पाठ चौदह यहां समाप्थ हुआ प्रस्टुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत